हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं के इस खास-पतियोगिता में हर 8 पेंटर को पेंटिंग बनाने के लिए सिर्फ 2 मिनट मिलेंगी और पेंटिंग किस बारे में होगी इसका फैंसला ये परचिया तय करेंगी तो आएए बढ़ते हैं अपने प्रतियोगिता की और तो आएए पार्टिसिपेंट्स एक एक करके अपनी पर्टियां उठाएं पिड़ा ये तकान सा हो रहा है मैं गर जा रहा हूं हम शाम को गर पर बिलते हैं ठेका पापा आप देहान से जा चिंता मर कर बेटा टेक कैसे तंबाल करें तो बस हमारे आखरी प्रतियोगी के आते ही ये कॉम्पिटिशन शुरू कर दिया जाएगा तो मिस्टर आकाश आप जहां कहीं पे भी हैं प्लीज स्टेज पे आजाएं मिस्टर आकाश ये कून है Excuse me देखे अगर आप बिना पर्चे उठाए अपनी पेंटिंग शुरू करेंगे तो आपको डिस्क्वालिफाइ कर दिया जाएगा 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 ये आदमे कौन तहा इसका आईडी चेकते ही आपने आप कैशन मठेलीजे हम इसे डिस्क्वालिफाय कर देंगे सर डिस्क्वालिफाय की बात निया ये था कौन पता करो क्वर ये आधमे लिगी जी सर रोधर जी, रोधर जी आपकों जा रहे हैं प्लीज, सुने तो मेरी बात तो रहे, कहां चाल गा, अभी तो यही था? Sir! Sir! हाँ हाँ, आ रहा हुँ, स्टेज़ पर में नहीं सर, स्टेज़ पर नहीं सर, वहाँ दूसरे कोरिड़ों में बहुत बड़ा हाथसा हो गया है सुप हाया जल्दी आये, प्लीज प्लीज, प्लीज, साइट दीज, एक मिनेट, साइट दीज पापा, ठीज, पापा उठी, आप उठी, आप उठी आप को जाए रूदर शीब, संभाल लिए अपने आपको अरह यहां संभाला पर पापा को मा जाए अज जिए भी एक रिया मस को छोड़ो गा ले सर्व आपका फोन बज़राए सर्व क्या क्या लगे का फोन या हाँ कॉंग्रेचलिशन विर अरे थेंक यू थेंक यू कैसे हूँ थीखन आप पाटिय एंजो की जिए तरह एक इंपोर्टन कॉल हाँ, बी कमपटेबल, भाई, यह पगड़ो, हाँ, अरे बबाबा, कितनी कोशिश करोगे, अब बस भी करो, जब तक यह रूद्रा फोन नहीं उठाता, मैं उसे कॉल करते ही रहूँगा, किसी काम में बिजी होगा ना, यह हमेशा का नाठा गे यार इसका, जब भी हम लोग म इतने उत्सुख हो कि हम तीनों एक साथ में इतनी दिनों के बाद में मिल रहे थे, मिल रहे है, मिल रहे है, मिल रहे है, बस एक कॉल लगने तो फिर देग, वो आब ही जाएगा ना, फिर भी मैं नहीं मिल पाऊंगी, क्यो? कल सुबह पूना निकलना है, कॉन्फरेंस के लि ठीक है? ठीक है? ठीक है? नाइस, नाइस, नाइस हाँ चलो, congrats थाइंक य वेरी मच, समल के जाना ओके, बाइ चलो, happy journey समल के जाना या अरे बेटा, पाटी किसे चल रही है? अरे पपा, बहुत बढ़िया चल रही है पाटी हमारे बहु नहीं आई है बितादी वोली Hi Namrita, कैसे हूँ बहुत प्यारी ड्रेस है Thank you so much Carry on Hello Congratulations Tanya Thank you so much Excuse me I am a It's a beautiful इपके जिसी नाम भी नहीं लिखा I am open Jewelry Box My God इतनी खुबषर सोने की चेंटो मैंने कभी नहीं देखी है What a means, Dania बहुत छे हरी हो इपूश लग रही हो विवान, देखो, कितनी कीम्ती चेन है किसने दिया ये गिप तुम्हे इसने दिया विवान, यहां रखा था, इस पे नाम नहीं लिखा हुआ है अरे नाम दिये तो तुम उठा लोगी अब लाओ, यहां पे दो तुम चिल्ला क्यो रहा हुँए है पूछा क्यो нос दो यगज़ा लाओ, मुचा दो क्या हुआ विवान, तुम चिल्ला क्यो रहा हुए हो चिल्ला क्यों रहा हुएयो भीवान, यह क्या है तुमने, इतना खीम्ती दोब हो फेख दिया चया अप दिमाग थी और दिमाग? दिमाग मेरा नहीं, तुमारा ख़राब है तानिया कोई कुछ हो इदेगा और तुम थालोगे अले टेबल पर रखा थाम cooler टेबल पर रखा तुम टेबल पर रखा था डिवान दिवान सुनो तुम मेरी बात हलो हलो विवान रुद्रा प्लीज तु यहां पर आजा मुझे तुछ से बहुत जरूरी बात करनी है मैं नहीं आसे तुम मेरे पापा इस दुनिया में नहीं रहे यहां किसे नहीं उनके चाह ले ले सॉरी सॉरी यहार अच्छा मुझे बदा तु इस वक कहां पर है तेरला अधी तु अच्छा ठीक है तु वही वही पर हूँ मैं आता हूँ एक पंद्रा मिनिट में पॉंचता हूँ विवान बेटा जवाब तो दो विवान विवान? विवान व यहां आडिटोरियम से कोई बहार तो नहीं गिया नहीं गिया है नहीं से हम खुन कॉल डूर में हुआ है यह किसी अंदर माले कभी हाथ हो सकता है अम में से कोई ऐसा क्यूं करें जा कोई बज़ा हो सकती है सिर्थ करेंग अदर झाओ ज़ की यह divi बजुर जा एसे हम जोगाक व्यूम्मेगें ले लेटाउर करोakah इस एक उउल्लियोंके निशान लो औरके विजू है गर जाने के लिए और उस दौरान ये ये खून हुआ उनका जी तो सबसे पहले इनके लाश किसे देखी थे सबसे पहले लाश हमारे प्योन मंदीप ने देखी थे लाश के आसपास आपने किसी को आते जाते या भागते हुए देखा था जी ने कोई नहीं था सर एक अंजान आदमी आया तो था ओडिटोरियों में उस दोरान पर पता नहीं उसका इस खून के साथ कुछ लेना देना है या नहीं कौन आदमी कोई आदमी कॉंपटिशन के बीच में घुच के पिंटिंग करने लगा सर हमें भी हैरानी ऐसी हुई थी जैसे बिल्कुल अभी आपको हो रही है आप लोगों ने उसका चैरा तो देखा होगा ना कौन था वो नहीं माडम उसने हुट वाला जैकेट पैन रखा था और अपना चैरा भी छिपा के रखा था तर हम कुछ समझ पाए उससे पहले तो वो ऌहां को पेंटिंग बनाकर भाग भी गया उजबर दिखाई ये कौनसी पेंटिंग बनाए उसने है आई मारी पर्चिवे में कहें भी तो ड़िग था जरूर वो इस पर शयरे कुछ कहना चाहता था Sir, उसने ये पैंटिंग जुन करने से पहले बनाई होगी, अब आद में Mr. Rudevra, जब वो आदमी ये पैंटिंग बना रा था तबी आपके पापा आपके साथ थे? या जा चुके थे? Sir निकल गए ओ और उस आदमी ने ये पेंटिंग किती तेर में बनाई थी? एक जड़ मिनिट में बना दी होगी. पेंटिंग बना के तुरंत वो यहां से बाहर भाग गया? जी सर्व. अच्छा, जब वो आदमी ये पेंटिंग बना रहा था, उससे किती तेर पहले आपके पापा यहां से निकल गए थे? सर, दो मिनिट पहले. दो मिनिट पहले? तब वो आदमी यहां से जल्दी से बाहर गया और और पॉरिडर में जाके उसने खून कर दी? पर सर, दो मिनिट में तो इनके पापा को कॉरिडर को क्रॉस कर लेना चाहिए था. सर, कहीं ऐसा तो नहीं कि इनके पापा का खून कहीं और किया गया हूँ और उनकी लाश को कॉरिडर में रख दी गई हूँ. नहीं, ये जर्म तो इस कॉरिडर में हुआ है. सर, उनकी उमर हो गई था और उनके घुटनों में प्रोब्लम थी, वो तेज नहीं चल सकते था यह भी तो हो सकता है कि उस आदमे के साथ उसका कोई पार्टनर था एक यहां पर पेंटिंग बना रहा था और दूसरे ने जुन को अंजाम दे दिया हां? पर सर, वो आपनी इस पेंटिंग के जर यह कहना क्या चाता था Mr. Rudra, आपके समझ में कुछ आता है यह सुनहरी आंक, यह क्या है? कोई अंदाजा है? जे में Rudra पर दूप, यह क्या हो गया याद? आप जे, यह मेरा कॉलेज का फ्रेंड है, विवान Sir, सभी लोगों के अंगलियों के नेशान ले लिये अब बस अंदर वाले ही बचे ठीक है अब आप लोग भी प्लीज कॉपट कीजिये हमारे साथ लेकिन सर मैं प्लीज, हाथ रखिये हाथ रखिये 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 Hudra जी, आप लेग विवान लेकिन मैं तो अभी अभी आया हूना तो कोई नहीं हाथ रख दो, कुछ नहीं रखिये रखिये ठीक है प्रड़ी, श्रिया सारे पेंटिस उजप्त कर लो सर, वो वाली पेंटिंग बहुत अच्छी है, सर मैं इसे घर लेके जाओ प्रड़ी, ये सबूत है पेंटिंग नहीं इसे एविडिन्स बैग में टालो अलो क्या? क्या हुआ पापा, तानिया मिली? नहीं बेटा, हमने सब जगे देख लिया इसका कहें कुछ पता नहीं चला ये देखो, अपना फोन में भूलकर गई है गर पर मैडम जी, मैंने पड़ोसियों की यहां भी देख लिया लेकिन तानिया मेंस आप कहीं नहीं दिख रही ऐसे कैसे किसी को बिना बताए चले गई वो जैसे तुम पार्टी छोड़के चले गए थे तुमने वे चैन को फेकी सब के सामने वो उकी इतनी मिस्ति कराई शायद नाराज हो के लिए इसलिए घर छोड़के चले गई है ने ने, कहां जा सकती है वो गई होगी किसी दोस्त के पास लाइए मुझे फोन दीचे, मैं कॉल कर रहा हूँ अने सब जेके फोन करके देख लिया वो किसी भी दोस्त के घर पर नहीं है किसी के आभी नहीं है कहां जा सकती है अने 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 क्या दो जरूरी चीदे बताने माला था तो बस विरेंदर जी के केस में हमें दो बैतफूर्ण सुराग मिले हैं अच्छा क्या पहला सुराग इस चाकू पर जो अंगलियों के निशान है वो वो इस सुनेरी आख वाली पेंटिंग पर जोंगलियों के निशान है उससे मैच करते है मतलब जिसने पेंटिंग बनाई फूनों से नहीं किया से और दूसरा सर इस चाकू पर से हमें कुछ केमिकल्स मिलें जिनका इस्तमाल पुरानी पेंटिंग्स पुरानी बल्दिंग्स को रिस्टोर करने में किया जाता है उनको नया पनाने में किया जाता है पुरानी बल्दिंग्स को रिस्टोर करने में किया जाता है पुरानी बल्दिंग्स को रिस्टोर करने में किया जाता है पिंटिंग रेशुलिशन का काम करता है साब जी, पानी सर, आप लोग यहाँ पर? रूदर के पापा का कुनी मिला? हाँ, वो तो बदा चल जाएगा, फिलाल हम यहाँ आपकी पतनी का बदालगाने आए मेरी पतनी का? आप लोगों को किस ने बुलाई यहाँ पर? साब जी, मैंने बुलाया इन लोगों को तानिया में सब के बहुत फिक्र हो रहे हैं अरे, CID वाले हैं, इन्हें बहुत बड़े-बड़े काम करने होता हैं अब यतनी छोटी बात के लिए इन्हें यहाँ क्यों गुलाया तुमने? एक मेंने, एक मेंने, आपकी पतनी गाया भे और यह बात आपको छोटी लग रही है ने, नी, सर, मेरे कहने का मतलब वो नहीं था मेरी पतनी यहीं गई होगी दो रिष्टेदारों के बास लॉट आएगी असाब जी, हम लोगों ने तो सब को पूछ लिया ना, किसी को भी मालूम नहीं है असाब जी, फोन भी यही भूल कर गई है मिम साब तिकाई जरा जी अली जी आखरी बार किसको फोन किया तो तानिया जी नहीं आकरी बार मैंने बात की थी तानिया से, यह पार्टी शुरू होने के पहले पार्टी के दौरान कोई फोन आया नहीं सर ऐसे पार्टी के बीच में से कोई कैसे गायब हो सकता है एक काम करो जड़ा अंदर चेक कर लो, कोई सुराग मिल जाए क्या वात है Mr. Veeban ऐसा कौनसा ज़रूरी फोन कॉल है जो आप थोड़ा रूपने ही सकते सॉरी सर सर एक्स्क्यूज मी ज़रूरी कॉल है एक मिनिटा अलो हाँ ओके जी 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 ठीक है ओके क्या बात है आपके छेरे पर काफी खुश ही दिख रही है लगता है तानिया जी के बारे में बता चल गया नहीं सर, तानिया के बारे में ही पता चला यह मेरे काम से संबंदित पोन था इसलिए कमाले से आजके जमाने में लोग बड़े वरकाहॉलीक हो गये है उन जो पॉस फिरिम्हें ये मेरे मम्मी पॉपपा, और मैं प्रॉप में अम्रेका पेज्जरा हुआ मेरे कजन के पास अम्रेका? अचानक? फिर्शानक? 아니야, अचानक नहीं अब अरोधर के पापा की अकर चुनंके तो मेरा दिल तहल गया और मैं अपने मम्मी पापा की सुरक्षा के साथ कोई रिस्क नहीं ले सेता से क्यों? तुम्हारे भी दुश्मनी है क्या किसी के साथ? ने नी मेडम बात दुश्मनी वाली नहीं है अब आप ही सोचिये ना एक खुनी खुले आम इस देश के सडकों पर कुंड़ा है अब कितनों की जान को खत्रा भी है तो आप संबज सकते ना सर बेटा बव का पता चले तो तुरंत फॉंड करना जी पपा मैं तुरंत आपको कॉल कर दूँगा सर फ्लाइट का टाइम हो रहा है लेट हो रहा था ठीक है थैंक यू सर पपा आप संभल के अब ना क्या है जी इंजान रखना मैं जी हूंगा सर पूरा घर चान मारा कोई सुराग नहीं मिला ठीक है कर के अंदर नहीं मिला तो कर के बाहर देख लेते सुने की चेन सर यह तो वैसी सुनहरी आँख है जैसी उस पेंटर ने बनाई थी मिस्टर विवान आप चेन को पैचानते हैं ने नी सर पहले कभी देखी नहीं मैंने ये चेन कमाल है इतनी बड़ी चेन आपके घर में मिली और आपको इसके बारे में कुछ पता नहीं पार्टी में कोई पैन के आया होगा ये चेन और उसकी चेन यहां पे गिर गई होगी ओ अच्छा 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 वैसे आपका कोई समान कहीं छूट जया तो क्या करते हैं आप सिंपल सी बात है सर ऐसे वक्त पे हम सामने वाले को कॉल करके पूछ थे कि भई मेरी और उसे होश ही नहीं है मैडम जैसे मुझे किसी का कॉल आएगा न मैं पहले आपको कॉल कर दूँगा अच्छा इस आख के बारे में कुछ जानते हैं जुद्रा के पापा के खोनी ने भी ऐसे ही आखी पेंटिंग बनाई थी सर जब मैं इस चेन के बारे में नहीं जानता तो इस आक वाले डिजाइन के बारे में कैसे बदा सकता हो ना सर refresh ठीक है फिलाल तो हम दोघड़ चलते हैं जब छेयों Een और आपको कुछ पता चलेगा आपको बता देंग है अलो? या विवान, बोलो. या रुद्रा. यार तु ठीक तो है न? पेठा बिठा है मुसीबत मोल ले लिया. वो तो है. डेक मुझे लग रहा है वो वापीस आ गया है. और वो सुहाना यार, सुहाना कैसी है? वो तो ठीक होगी न? एक मिनिट रुप, मैं सुहाना को कॉंफरेंस पे लिता. बाइ-बाइ. बाइ, मुम्मी. लव यू. हाई दोद्र, हाई विवान. हाँ, सुहाना, कैसे हो तुम? ठीक तो हो? मैं तो घर पर हूँ, ठीक हो. सुहाना, मुझे ऐसे लगता है कि वो वापिस आगया है. क्या? सुहाना, तुम्हे ऐसे कुछ भी लगे न, तो प्लीज, हमें इंफॉम कर देना. हाँ, सुहाना, कुछ भी हो. कॉल कर देना. मैड़म, अपका केबल में. हाँ, ठीके, ठीके. अच्छा, हम मैं बता दियो. और अपना ख्यान रखना. ओकी, ओकी. हाँ, मैं अपना ध्यान रखूँगे. हाँ, तुम लो भी अपना ध्यान रखना? ओकी. सार, शेहर में तो कितने ही ऐसे आप्टेस्ट और पेंटर्स होंगे, मिस्टर आकाश, आप जहां कहीं मैं है, प्लीज, स्टेज पे आजाएं. मिस्टर आकाश. एक्स्क्यूस मी. शेह, एक मुनिट, एक मुनिट, जरा, पाउस करो. सादमी को देखो, यो हुड पेना है, मासर पेना हुआ है. उसके जाकेट पर कुछ है, जूम करो जरा. सर ये तो एनिशिल्स लग रहे हैं, ए जी. क्या हो सकता है ये, ए जी. कोई कंपनी, कोई इंस्टिट्यूट, और्गनाजिशन, कुछ तो है, शाहर यादमी उसके लिए काम भी करता हूँ. जा, देखो तुझे, नेट पर, देखो, एजी इनिशिल्स की कॉई कंपनी वगरा कुछ है क्या है? सर्थ. सचीन, तब तक हम क्रिमिलिल डाटाबेस चेक करते हैं, देखते इस गोल्डन आय गैंग के बारे में क्या पता चलता है? चलो. आपका अंदाज़ा लुकुल सही निकला, ये गोल्डन आय नाम की गैंग, 2006 से 2010 के बीच में, आपरेट करती थी, सर. ये लोगों नहीं का है. कैसे कैसे क्राइम्स किये हैं इनोंने? सर, ये गैंग कॉलेज के बच्चों को धेर सारी रकम देती थी, और जब ये रकम बच्चे चुकाने ही पाते थे, तो उनसे मन जहा काम करवाते थे लोग. ट्रक की स्मगलिंग को कहने हैं, सर. 2010 में गोल्डन आय गैंग का लीडर जैकी पकड़ा गया. गैंग लीडर जैकी तारापुर जेल में हैं, और जर्म फिर से शुरू हो गए गोल्डन आय गैंग के नाम से, तो क्या कोई और गैंग चला रहा है? या फिर ये जैकी जेल की सलाहों के पीछे से ये सब करवा रहा है? सर? हाँ? सर, एजी इनिशिल्स वाली एक कंपनी बिली है, जो आर्च रेस्टोरेशन का काम करती है. आर्ट गैलेरिया नाम है? ये सर. अब दया जाएगा इस आर्ट गैलेरिया में और सब पता लगाकर आएगा. और हम जाएंगे इतारापूर जेल इस गोल्डन है गैंग के लीडर जैकी स्रीमिन ले. मिसर सुनील, ये देखिये, ये एजी इनिशिल्स ये आपके आर्ट गैल्री का है? जी हाँ, पर बात क्या है? बात बहुत सीरियस है, आपके यहां पर जितने स्टाफ मेंबर्स हैं, उन सब को यहां पे खटा के जिए, जल्दी. सब यही हैं, बोलिए. जल्दी. फिड़ी, एशिता, यहां पर जितने लोग हैं, सब के उंग्लियों के निशान लो, जल्दी. उंग्लियों के निशान? लेकिं सर, हुआ क्या बताईया ना प्रीज? एक खून हुआ है. पाद. और आपको शुक है कि खून मेरे स्टाफ के किसी आजमी ने क्या है? हमें शुक नहीं, पूरा यकीन है. जल्दी. आप भी हात रखिये. है, आपके हाथ पे रंग लगा है? सर में दोक्या तो. अच्छी तरह से दोना, चलो. आपके हाथ लाल रंग नहीं. विड़ी. इसके हाथ में लाल रंग नहीं. खुन लगावार. थैंक यू. आईे. आज तो मेरी किसमत ही जवा कही. मैंने सुना था कि प्यासा कुएं के पास जाता है. आज, कोहां खुद चलके प्यासा के पासा है? आज, क्या कामान पड़ा CID को चब? A.C.P. प्रदिबन, खुद चलके मेरे पास आया है. ये देखने के लिए. कि जेल की सलाखों के पीछे इतने सालों से सडने के बाद भी गोल्डन आई गैंग का लीडर जैकी अब तक सुधरा नहीं है. अभी भी अंदर बैटकर बाहर जुर्म करवा रहा है. कैसे सुड़ू? एक बुड़े आजमी का कट और एक औरत को अगवा, मेरा उससे कुछ ले आने नहीं है. यह देखो, गोल्डन आई गैंग जहां जहां चुर्म करती है, वह आपने सिगनेचर्स छोड़ती है. कभी पेंटिंग के रूप में, तो कभी लॉकेट के रूप में. मैंने कारना, मुझे इस बारे में कुछ मालम नहीं है. चलो. वैसे ही में, हम लोगोंने मुझे खरान कर रखा हैं. को लानाई के बारे में पुछ पुछ के, पुछ पुछ के. किन लोगोंने? यह जेल के स्टाफ के लोग. सर्फ. जेल के रजिस्टर से पता चला है कि आज सुपह जैकी को मिलने रूद्रा और विवान आए थे. रूद्रा और विवान? बताओ. कौन कौन है तुम्हारे साथी? नहीं बताओंगा. नहीं बताओंगा. नहीं बताओंगा. फांसी पर लटकाओंगा मैं तुम्हें. फांसी पर. इन दो जुर्म के लिए. लेकिन अगर अपनी सजा कम करवाना चाहते हो, तो हमारी मदद करो. सुनाय से पे प्रदिम्न. इने जबान का पक्का है. सही सुनाय. ठीक है. मताता हूँ. साब मैंने जो भी किया. सब कुछ पैसों किनालाज भी किया साब. अब डीटेल में बता. क्या क्या किया तोने पैसों के लिए? गल्ती से रुद्र के मेता का खुन कर दिया. मैंने सुना था लोग गल्ती से केले के छिलके पर से फिसल जाते. गल्ती से रास्ता भटक जाते हैं, यहां तक कि गल्ती से शाधी भी कर लेते हैं. लेकिन गल्ती से खुन, यह बात मैं पहली दफर सुन रहा हूँ. मैंने कुछ गिट्नेप करने चाता था. और वो जोटी सी प्याले लेके और में गबरा गया. और हट-मणाट में मैं उनको खून कर दिया. किस ने दियते पैसे तुम्हे यह सब करने के लिए? मालू मरी साब, मुझे मेरे घर के बार एक पार्से बिला. तुमें कुछ पैसे, एक जट्थी, और सुने दिया के एक फोटो थी. उसकी फाह मुझे पेंटिंग बनानी थी. और रुद्र की पिता को गिड्नाप करना था. कहां है वो चथी और वो फोटो? वो तो मैंने उसी लुक चिला दी थी. बहुत बुरी तरफ हस गया है तु बेटा. फासी तो तुझे होगी, पर अगर वो सुपारी देने वाला पकड़ा नहीं किया ना, तो फासी के पहले हम तेरे साथ क्या-क्या करेंगे, तु सोच भी नहीं सकता. तु सोच भी नहीं सकता. तुझ के रहा हूँ साब, उसमें किसी का नाम नहीं लिखा था. तु कुछ और लिखा होगा, ज्या बढ़ा था तुमने? हाँ साब, वो पारसल सातारा से आय था. सातारा? हाँ. साज बोल रहा है हमें गुम्रा करने की कोशिश कर रहा तो. साज बोला साब, छूट बूल के मुझे मिले का क्या? सातारा? सातारा? तु काम होगा. और यह टेंशन तो और भी बढ़ गई है. और अगर जैकी ने जो कहा है, वो सच निकला? तो? आम लोग तो गए काम से. अब देखतेगी कौन जीता है, मम्मी जीती है कुनाल जीता है, हाँ? एक पिनिट. तुम? हाँ मैडम, केबल के पैसे लेना है था. कितने हुए? वो अपको कल बिल दिया था न, उस पे लिखा हुआ है. अच्छा, रुको, में लेके आती हूँ. कुनाल! कुनाल! यहाँ, अजमी कहाँ गया? कुनाल! कुनाल! कुनाल, कहा हूं तुम? Sir? हाँ? Sir, Golden Eye Gang के सभी लोगों की information मिल गई. सिवाए एक के. उसके बारे में अभी तक कुछ पता नहीं चल पाया है. कौने हो? अभीर. Sir, उसका शायद ये फोन नमर गलत है. फोन लगी नहीं रहा है. ये उसका घर का पता है ना? ये, Sir. गर पे जा कर देखो. अगर घर में कोई है, तो लेक राओ उने ही आपर. Sir. अभीर. आई, Sir. अभीर के माता पता. नमस्ते. आई, आई. हमने सुना, आप हमारे बेटे अभीर को ढूंड रहे हैं? जी हाँ. कुछ पता है आपको अभीर कहाँ पर है? पाच साल हो गए हैं, हमारे बेटे अभीर को गायब हो रहते. लेकिन आज चिता को उसका कुछ पता नहीं चला है. पता नहीं. हमारे चिता को आग कौन देगा. ने ने प्लीज देखिया, ऐसे मत कही है. कुछ नहीं हुआ होगा अभीर को. हम पूरी कोशिक करेंगे उसे दूढ़ने के. चिंता मत कीजे. अच्छे ये बताएए के आप लोगों का बेटा, अभीर, गलत लोगों के साथ जुड़ा हुआ था. गोल्डन आई गैंग के साथ. इसके बार में आप लोग कुछ आनते हैं? और वो तो उस सारा गलत रास्ता चोड़के एक नई जिंदगी के शिरुआत करना चाहता था. अनुश्का के साथ. अनुश्का के साथ? यह अनुश्का कोड़े? वो जिसे वो साथी कना चाहता था, सर. और कुछ दिनों के लिए वो दोनों सतारा भी गए थे, सर. ताकि जोर्म से दूर एक नई शिरुआत कर सके. लेकिन कुछ दिनों के पास सतारा से ख़बर आई कि वो दोनों वहां से ना पता है? इस अनुश्का का कोई फोन नंबर या पता है आपके पास? जी. एड्रस में, सर. बंच, एड्रस लेलो. सर. अधिया? रूद्रा और विवान ने कॉन्फरेंस कॉल किया था, सुहाना को. सुहाना के फोन लिस्ट के मताबिक उसने सबसे जादा कॉल रूद्र और विवान को किये हैं. यह क्या? दर्वाजा खुला है? सुहाना? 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 जारो देखुएंदर, हलाचीलो. सुहाना? सर! क्यों? तानिया, विवान की पत्नी. ओ नौ! चाक उसे गला चीरती है इसका. सर, तानिया अगवा हुई मुंबई में. और इसकी लाश यहां पूने में पड़ी. मतलब सर? सुहाना ने किड्नाप किया ऐसे? नहीं, फ्रेडी. सुहाना... सुहाना ने किड्नाप किया ऐसे. वरना वो लाश यहां घर पे छोड़के नहीं जाती. कोई उसे फसानी की कोशिश कर रहा है? ना, शेया? क्या? सुहाना का मोबाइल फोन इसवाग सातारा में है? सर, सुहाना के मोबाइल का लोकेशन यहीं पे दिखा रहा है. अब हमारे पास दुसरा कोई चारा भी तो नहीं है. हमें एक कदब उठाना ही पड़ेगा. यह काम हमें उसी दिन कर देना चाहिए था. जिस दिन अभीर और अनुष्का को बुलाया था. यही वो जगहना जहां पर वो दोना चल के आये थे. अब हमत करो. हमत करो और यह ट्रिगर दबागो. हमारा साथ चाहिए इस तरगा. तो एक दुसरे को मारने भी तू ले. अरे? क्या कर रहा? अपने हाथों से ट्रिगर कोई नहीं दबाएगा. इन हाथों में हत्कडियां लगेंगी, समझे? लीज, सर. हमारे परिवार वालों को बचा लीजी. उनकी जान खत्रे में है. अगर हमने एक दूसरे को नहीं मारा तो उनकी जान ने लेगा, सर. कौन करवा रहा है ये तुम लोगो से? हमें कुछ पता नहीं, सर. हमें कॉल यही सातारा से आई थी. अपको जो सजा देनी है हमें दे दीजी. लेकिन उसको पकड़ लेना. बरना वो हमारे परिवार वालों को मार डालेगा. पहले शुरू से पूरी बात बताओ. तुम लोग गोल्डन आई गैंग के मेंबर्स थे ना? तो ये गैंग टूटा कैसे? सब कुछ सही चल दा था, सर. लेकिन उस अब्दीर के लालच की वज़े से सब बरबाद हो गया. उसमें हमारे बॉस जैकी के पचास लाक रुपए चुरा लिये, सर. और सर, वो ये पैसे लेकर अपनी मंगेतर अनुश्का के साथ ये शेहर छोड़के जाने वाला था. सर, जैकी से बच पाना नामुम्किन है. उसी ने हमें ये काम दिया था कि उन दोनों को खतम कर दो. पांच साल बात फिर से वही हो रहा, सर. हमें अपने ग्रूप के सदस्यों को मारने के लिए कहा गया है. फर्क सिर्फ इतना है कि ये और्डर्स चैकी नहीं कोई और दे रहा है. कौन, सर? वह पता लागाने की बेक तर्कीब है. सर? अनुष्का यहां? के आप लोग? दिखिए हम लोग CID से हैं. मैं ECB प्रद्यमन. विसे ये अनुष्का है ना? जी, सर. यही अनुष्का है. आप… सर, मैं इनकी नर्स हूँ. इनकी देखबाल करती हूँ. यह तो खुच से कुछ कर भी नहीं पाती. पैसी. और कोई दिख नहीं गा है गर में? सर, बस हम दोनी रहते है जर. ओ. आप दोनों ही है तो फिर अनुष्का की देखबाल का खर्चा वगारा और आपको काम पे किसने रखा फिर? सर, वो तो मालूम नहीं. मुझे इनकी देखबाल के लिए 9 to 6 रखा गया है. और हरमाई ने दरवाजी पर एक निफापा मिलता है. जिसमें अच्छी खासी रखम होती है. अनुष्का, अनुष्का विटा, इधर देखो विटा. तेखा सर, आपने. ना कुछ सुनती है ना कुछ बोलती है. बस एक जिंदा लाश की तरह बनी हुई है. कुछ भी मैंसुस करने की शक्ती नहीं है इसमें. दिखे एक रिक्वेस्ट है. हमें केस के सिलसिले में यहां आ गए हम चाहते हैं कि आपकी इस गर की तलाशी ले लें. जी ज़रूर सर. तैंक्यू वेरे मच्छ. सुचिन. सर. सर कमरे में यह डायरी मिली सर. एस जेडी कॉलेज की. लेकिन डायरी पूरी तरह से खाली है, कुछ भी नहीं लिखा हुआ. एस जेडी कॉलेज? सचिन. लता ही अनुष्का है, एस जेडी कॉलेज में पढ़ती हो. या फिर जिसने भी यह सब किया है, जिसकी वज़े से यह सब हो रहा है, उसका इस एस जेडी कॉलेज से कोई ना कोई संबन जरूर है. कोई ना कोई संबन जरूर है इस एस जेडी कॉलेज से. एस जेडी कॉलेज. चूर पेंटर रुद्र जिनके पिता का मडर चागू घोपके कर दिया गया था आखिरकार वो खोनी पकड़ा ही गया उस खोनी का नाम है अनुश्का जी हाँ खोनी एक लड़की है सतारा की रहने वाली मासूम सी दिखने वाली अनुश्का कोई सोच भी नहीं सकता कि उसके मासूम सी दिल में ऐसे खतरनाग मनसूबे उमड रहे हूँ फिलाल अनुश्का जील के लॉकर में नहीं सिटी हॉस्पिटल के अमर्जेंसी वाल्ड में मुस्ताज के तुड़ा उनका दिल धेल गया और उनको पैनिक अटेक पड़ गया इसलिए कहते है कि जुलूम करना फायदे का नहीं घाटे का सौधा है है समीरा मेरा हाचल पुछ लिया यो हॉस्पिटल बे हाँ स्वीट इतना बड़ा धोखा इसे थोकाने केते मेडम इसे नहले पे तेहला केते हरे जेवंती यह अनुष्का का हालचाल पूछने आय थी यह तुम्हें देखकर कुछ ज्यादा खुछ नहीं लगती उदास हो गई यह पिशारी इसकी उदासी मैं अभी दूर कर देते बताओ क्यों किया तुने यह सब हाँ इसलिए उन्हें उस गोल्डन आई की सिंबल की याद दिलाती रही तहा कि उन्हें याद रहे कि यह उनके अतीत के पापो की कीमत चुका रहे है मालूम है टीवी पे अनुष्का की वो जूटी कवर हम नहीं डाली थी हम जानते देगे टीवी पर अनुष्का की न्यूज देखकर तुम भागी भागी चलियाओगी है कैसे नहीं आती बहुत प्यार जो करती हूँ उससे इतना प्यार करती हूँ अपनी बहन से कि कानून हाथ में ले लिया हाँ माना के जो कुछ भी हुआ बहुत बुरा हुआ अगर कानून अपने हाथ में लेकर तुमने भी गल्ती की है जो उन लोगों ने की सजा तो तुमें भी होगी